Hello guys, welcome to exam हंटर। So दोस्तों, सड़सठवीं प्रीलिम्स आने वाला है और उसके लिए हम लोग फ्री टेस्ट करा रहे हैं, ठीक है। इसमें क्या है कि बीपीएससी के प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस, बिहार स्पेशल, साथ ही जो भी इंस्टीट्यूट है उसके सारे test series, that is free of cost. आपको क्या करना होगा कि जो टेलीग्राम होगा उसको ज्वाइन कीजिए, ठीक है, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, और वहां पर टेस्ट दीजिए। साथ ही साथ मेंस का भी टेस्ट सीरीज चल रहा है, जिसमें आपको पर दो दिन, मतलब हफ्ते में तीन आंसर राइटिंग कराया जाता है, हंड्रेड प्लस टेस्ट होंगे और साथ में मटेरियल प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके लिए नॉमिनल चार्जेस है, आ, वो आपको डिटेल्स टेलीग्राम पर मिल जाएगा। PT is free for all, ठीक है। तो आपको बता दूं ये टेस्ट, टेस्ट नंबर थ्री है, इससे पहले दो टेस्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो आते हैं इसका हम सॉल्यूशन देखते हैं। ऊपर वाला हिंदी में है, नीचे वाला अंग्रेजी में है। देखो अब फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, the structure of Indian judiciary is, ठीक है ना, आपको ऑप्शन सामने दिया हुआ है, इसका ऑप्शन हो जाएगा सी, पिरामिड। मतलब क्या है कि देखो अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट हो गया, यहाँ पर बहुत सारे हाई कोर्ट हो जाएंगे, ठीक है, फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो जाएगा। तो जस्ट लाइक एक पिरामिड स्ट्रक्चर बना रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। मुंसिफ मजिस्ट्रेट, सेकेंड का क्या होगा ऑप्शन की जो मुंसिफ मजिस्ट्रेट होते हैं इनका काम क्या होता है, तो इनका काम क्या होता है, सिविल जो मैटर होते हैं, इनको सिविल जज भी बोल सकते हो, ये सिविल केसेस को देखते हैं। तो यहां पर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर तीन, तीन देखो क्या है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के तहत 1921 में कौन सा कमेटी का गठन हुआ था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा पीएसी, पब्लिक अकाउंट कमेटी। आपको पता होगा कि जो कैग का रिपोर्ट होता है उसको जांच पड़ताल कौन करता है, पीएसी करता है, ठीक है ना। तीसरा का आंसर सी हो जाएगा। अब एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसमें कितने मेंबर होते हैं, तो टोटल मेंबर होते हैं दोस्तों इसके 22। 22 में से दो भाग में बांटो, दो भाग में बांटोगे तो 15 हो जाएगा लोकसभा का और 7 हो जाएगा राज्यसभा का। ये भी आपको याद रखना होगा, बीपीएससी में पूछ लिए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चार देखो, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत आप भारतीय इतिहास के बारे में पढ़े होंगे, खासकर हिस्ट्री जो इंडिपेंडेंस के बाद वाला, तो आपको पता होगा कि जो हैदराबाद को इंडिया में मर्ज कराया गया था अंडर कौन सा ऑपरेशन, ऑपरेशन पोलो, इसको आप याद रखिएगा। चार का आंसर हो जाएगा ए।
अब देखो बाकी कैसे कैसे गलत है इसके वो देख लो अब। अब देखो कश्मीर को कब इंडिया में मर्ज किया गया था, तो ये हो जाएगा 48 की जगह सैंतालीस, ठीक है। बटलर कमी, बटलर कमेटी का काम क्या था? क्वेश्चन नंबर ऑप्शन सी गलत क्यों है? बटलर कमेटी का काम क्या है कि जो गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है और प्रिंसली स्टेट है उसके साथ रिश्ता को बढ़िया करना, ठीक है। नागालैंड उन्नीस में बना था, ठीक है ना, असम, असम से काट कर, तो कौन सा स्टेट था, ठीक है। तो ये आपको लक्ष्मीकांत में मिलेगा, वो अठारहवां नहीं सोलहवां स्टेट था। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है? A. The basis of Indian system, इसका कौन सा आंसर होगा? तो इसका आंसर होगा सी। पांचवा का आंसर होगा सी। जो इंडियन सिस्टम जो होता है, इंडियन का जो सिस्टम है वो इंडिया को क्या बोलते हैं? इंडिया is a मतलब विलेज, इंडिया में काफी विलेज है, टाउन बहुत कम है, हम लोग ज्यादा वेस्टर्नाइजेशन अपने आप को नहीं किए हैं, तो India is known for their village, ठीक है ना। तो basis of Indian system is village, उनका ग्राम हो जाएगा। पांचवा का आंसर सी। और ग्राम क्या है? Primary unit of local government, ठीक है। नेक्स्ट है कि जब प्रेसिडेंट रूल लगाया जाता है स्टेट में तो कौन से आर्टिकल के तहत? ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसमें गलत कर दिए तो बहुत ही मुश्किल है। ऑप्शन हो जाएगा तीन सौ छप्पन बी। सोशलिज्म इन इंडिया, जो सोशलिज्म का जो कंसेप्ट है इंडिया में सतवा का, उसको डेमोक्रेटिक सोशलिज्म बोलते हैं, ठीक है ना। एक किसका, एक कंसेप्ट किसका था, मतलब इससे कौन प्रभावित हुए थे? तो अगर थोड़ा बहुत आपको नॉलेज होगा सोशलिज्म के बारे में तो जवाहरलाल नेहरू डेमोक्रेटिक सोशलिज्म से प्रभावित थे, ठीक है। तो सात का आंसर हो जाएगा सी। अब आ जाओ नाव, बिहार के अभी के लोकायुक्त कौन है? अभी के लोकायुक्त कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद कर ले। क्वेश्चन नंबर आठ, इसका हो जाएगा जस्टिस श्याम किशोर शर्मा। इसमें से आपको ऑर्डर में सजाना है कि सबसे पहले हुआ क्या, कौन था सबसे पहले, कौन हुआ था सबसे पहले, कौन नहीं हुआ था, ठीक है। तो अगर सबसे पहले कौन हुआ था, ग्लोरियस रिवोल्यूशन कब हुआ था? सोलह सौ अट्ठासी के आसपास, ठीक है। थोड़ा बहुत टाइम में टेन्योर में मतभेद हो सकते हैं। अमेरिकन रिवोल्यूशन जनरली सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ तिरासी। इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन यह हुआ था अठारहवीं शताब्दी में। फ्रेंच रिवोल्यूशन ये कब हुआ था? सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ निन्यानवे। तो इसका आंसर, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? नाइन्थ का करेक्ट आंसर होगा सी।
सबसे पहले क्या हुआ था? ग्लोरियस रेवोल्यूशन, उसके बाद अमेरिकन, उसके बाद फ्रेंच, उसके बाद इंडस्ट्रियल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 देखो, which of the, which of this freedom is not ensured under the preamble, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 10 देखो, अब देखो प्रियम्बल के बारे में पढ़ोगे तो प्रियम्बल क्या है, एक आइडिया है। प्रियम्बल बताता है कि हमारा भारत कैसा होना चाहिए, और ये सारे ऑप्शन जो है ना, सारे इनडायरेक्ट फॉर्म में प्रियम्बल में मेंशन किया गया है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा E, all of the above. Question number 11, what is the basic source of constitution under preamble. तो प्रियम्बल अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है we the people of India, हम भारत के नागरिक। तो बेसिक सोर्स क्या है प्रियम्बल का? तो हम लोग हैं, पीपल ऑफ इंडिया। 11 का हो जाएगा बी, ठीक है। 12 के देखो, what kind of governance system has been adopted in India. तो हमको पता है पार्लियामेंट्री सिस्टम हम एडॉप्ट किए हैं। 12 का आंसर हो जाएगा अभी, बहुत ही आसान है। पार्लियामेंट्री सिस्टम में तीन हाउस, जो पार्लियामेंट होते हैं उसके तीन होते हैं सदन, एक, एक प्रेसिडेंट होता है हमारा राष्ट्रपति, एक होता है लोकसभा, एक होता है राज्यसभा, ठीक है ना। ये दोनों के बारे में तो आप सुने होंगे। एक तीसरा का जो पिलर होता है उसको क्या बोलते हैं, प्रेसिडेंट बोलते हैं। The concept of welfare state, तेरहवा भी बहुत आसान है। वेलफेयर स्टेट, स्टेट का कंसेप्ट इंडियन संविधान में कहाँ मेंशन है? डायरेक्टिव प्रिंसिपल पर मेंशन है। इसका आंसर हो जाएगा ए। कौन से आर्टिकल, आर्टिकल भी याद होना चाहिए, 36 से 51 आर्टिकल, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 14, under which act the dyarchy, dyarchy system जो था वो सेंटर में लागू किया गया, ठीक है ना। आपको पता होगा कि इससे दो क्वेश्चन बन जाते हैं, एक होता है डायआर्ची ड्यूल रूल जिसको बोलते हैं, डायआर्ची जो है स्टेट में लागू किया गया 1919 के एक्ट से, लेकिन 1935 में क्या हुआ, स्टेट से खत्म करके इसी को शिफ्ट कर दिया गया सेंटर पर। ये आपको याद होना चाहिए, लक्ष्मीकांत के जो फर्स्ट चैप्टर है उसी में मेंशन है। तो इसका हो जाएगा डी ऑप्शन, 14 का डी। नेक्स्ट देखो, under which act Burma was separated from India, under which act Burma was separated from India. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत बर्मा को सेपरेट किया गया था। उसके बाद एक बर्मा एक्ट पास किया गया, उसको सेपरेट किया गया। तो क्वेश्चन आता है तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। 15 का आंसर हो जाएगा ए। 16 देखो, गुलेटिन और गुलेटिन डिडक्शन और ऑर्डिनरी डिडक्शन, ये सब आप पार्लियामेंट का जो चैप्टर पढ़ेंगे लक्ष्मीकांत में तो उस, उसमें आपको ये सब पढ़े होंगे। इसका मतलब होता क्या है, तो मतलब देखो कि कोई भी डिबेट है, कोई भी डिबेट को खत्म करना है हमें हाउस में, तो उसके लिए ये सब यूज किया जाता है, ठीक है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा 16 का, 16 का आंसर हो जाएगा क्लोजिंग मोशन। क्लोजिंग मतलब कोई भी काम काज जो चल रहा है उसको क्लोज करने के लिए ये सब पास किया जाता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा 16 का सी। 17 देखो, by which constitutional amendment the allocation of seat in the Lok Sabha of the state were enacted ठीक है ना? ये क्वेश्चन आपको पता होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इसका आंसर हो जाएगा सत्रहवा का सी। एटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट संवैधानिक जो संशोधन हुआ था, कब हुआ था? 2001 याद भी, डेट भी याद रखना, ईयर भी याद रखना है। इसमें क्या बोला गया है कि 2026 तक एलोकेट कर दिया गया है सीट लोकसभा में। लोकसभा में सीट अभी कितने हैं? कमेंट करके बताइए। अभी कितने सीट है? कमेंट करके बताइए। 545, 543, 552 और 550 कमेंट करके बताइए कितने हैं, ठीक है। पेशा किससे रिलेटेड है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है। पंचायती राज पढ़े होंगे तो पेशा के बारे में पढ़े होंगे। एक ग्राम सभा को इंपावर करता है। ये है जो शेड्यूल एरियाज हैं, शेड्यूल एरियाज हैं जो हमारे कंट्री में, उसके लिए है। वहाँ के ग्राम पंचायत को इंपावर करता है। वहाँ के ग्राम पंचायत को ज़्यादा पावर है एज कंपेयर टू नॉर्मल जो हमारे गांव का ग्राम पंचायत होता है। तो ये क्यों दिया गया है? तो पेशा एक्ट के थ्रू इनको पावर दिया गया है। क्यों? क्योंकि इनके कल्चर को प्रोटेक्ट करने के लिए, क्योंकि ये शेड्यूल्ड एरियाज में आते हैं। Who was the president of cabinet mission 1947, 1946 में जो कैबिनेट मिशन आया था उसके प्रेसिडेंट कौन थे, उनके राष्ट्रपति कौन थे, उस कमीशन के हेड कौन थे? क्वेश्चन ए बोल रहा है। बहुत ही आसान है, पैथिक लॉरेंस थे, ठीक है ना। तीन मेंबर आया था, तीन मेंबर आया था जिसमें पैथिक लॉरेंस थे, क्रिप्स थे, ठीक है ना। अब यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ है, एटली दिया हुआ है, तो एटली उसमें मेंबर नहीं थे। एटली वहां पर कौन थे? वहां के प्राइम मिनिस्टर थे उस समय ब्रिटेन के। तो इसके जो तीन मेंबर थे कौन थे? क्रिप्स थे, ठीक है, पैथिक लॉरेंस थे, और एक और जो मेंबर था जिनका नाम था अलेक्जेंडर। क्वेश्चन नंबर बीस, when was the interim government form under the cabinet mission plan? Question number बीस बोल रहा है कि कैबिनेट मिशन प्लान के तहत इंटरिम गवर्नमेंट कब फॉर्म किया गया था? तो ये कब किया गया था? सितंबर 1946 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 बोल रहा है कि कौन सा वर्ड बयालीसवां संवैधानिक संशोधन में कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड नहीं किया गया? तो सेकुलरिज्म ऐड नहीं किया गया। सेकुलरिज्म का कंसेप्ट पहले से था, से ये तीन ऐड किया गया। कौन? सोशलिस्ट, सेकुलर एंड इंटीग्रिटी, ठीक है ना। ऑलरेडी सेकुलर भी है इंडिया पर, इससे पहले बयालीसवां संविधान संशोधन से पहले हम लोग सेकुलर कंट्री थे, लेकिन ये इम्प्लिसिट था, एक्सप्लिसिट नहीं था। ये तीन ऐड हुआ हमारे संविधान में, प्रियम्बल में ये ऐड किया गया तीनों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22 क्या बोल रहा है कि इन विच सूट, सूट बोलो या इसको जजमेंट भी बोल सकते हो, judgment preamble was has been the original soul of the constitution. मतलब निम्नलिखित में से कौन से जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट बोला है कि प्रियम्बल जो है ना संविधान का आत्मा है, सोल है। आपको पता होगा कि बी आर अंबेडकर किसको बोले हैं? आर्टिकल 32 को, लेकिन सुप्रीम कोर्ट कौन से केस में बोला है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा गोलकनाथ केस में। सी, बाईसवा का आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है India is a republic country. India क्या है? गणतंत्र है। इसका मतलब क्या होता है? तो रिपब्लिक उसी को बोलते हैं जो हेड ऑफ द स्टेट होता है, head of the India state है। हमारा इंडिया का हेड कौन है? प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति है। वो हेरिडेटरी हेरिडेटरी नहीं होता है, जैसे ब्रिटेन में है, वो इलेक्ट किया जाता है। तो the president of India shall be elected without any hereditary, ठीक है ना। तो इसका हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 24 देखो, women and man have equal, women and man have equal pay for equal work, ये किसके अंदर आता है? ठीक है, अब ध्यान से देखना, यहाँ पर एक जजमेंट आया था क्वेश्चन नंबर 24 में, अगर देखो तो एक जजमेंट आया था, जजमेंट है Randhir, Randhir Singh versus state of Punjab, ठीक है ना। उसमें जजमेंट आया था, उसमें सुप्रीम कोर्ट बोला था कि इक्वल पे होना चाहिए औरतों और मैन सब के लिए, जो आदमी है, मेल है और फीमेल है, सब के लिए इक्वल पे होना चाहिए, अगर इक्वल सर्कमस्टांसेस में इक्वल घंटे काम कर रहे हैं तो। और ये इनका क्या है? मौलिक अधिकार है, मौलिक अधिकार है। आर्टिकल 14 के अंदर आता है, आर्टिकल 16 के अंदर आता है और डीपीएसपी के अंदर भी आता है। और डीपीएसपी कौन है? 39 ए। तो यहाँ पर देखोगे फंडामेंटल राइट्स तो दिया हुआ है, लेकिन एग्जैक्ट जो डीपीएसपी का जो नाम है ना नहीं दिया हुआ है। यहाँ पर राइट टू वेलफेयर प्रोविजन लिखा हुआ है। तो एक मत समझना कि ये सही हो जाएगा। यहाँ पर अगर डीपीएसपी रहता तब ई होता, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पर क्या हो जाएगा? ए हो, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25, under which constitutional amendment right to property was legal. देखो अब क्वेश्चन बोल रहा है कि जो राइट टू प्रॉपर्टी था पहले हमारा मौलिक अधिकार था, लेकिन कौन से संवैधानिक संशोधन के तहत उसको हटा के लीगल राइट बना दिया गया? तो जेपी जनता गवर्नमेंट, जनता पार्टी ने हटाया था फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत, ठीक है। कब हुआ था? 1978 में। और इसको लीगल राइट बना दिया कौन से आर्टिकल आर्टिकल में? 300 ए, 300 ए आर्टिकल पढ़िएगा तो उसमें क्या है कि इसको जो राइट टू प्रॉपर्टी है यहाँ पर शिफ्ट कर दिया गया, लीगल राइट बना दिया गया। क्वेश्चन नंबर 26, when was 11th fundamental duty added to the constitution of India? ठीक है, 26 बोल रहा है कि कौन सा फंडामेंटल राइट्स कब ऐड किया गया था? तो ऐड किया गया था दोस्तों वाजपेयी सरकार के समय में 2002 में। इसमें क्या होता है कि जो बच्चे हैं छह से लेके, छह क्लास से लेके, मतलब छह क्लास बोल रहा हूँ, छह साल से चौदह साल का उनको फ्री एजुकेशन प्रोवाइड किया जाएगा। तो ऑप्शन हो जाएगा बी। इसमें से which of the following has called the Indian constitution more stringent than necessary, मतलब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना बहुत ही कठोर है, मतलब उसको हम मॉडिफाई करना, उसको अमेंड करना इज वेरी डिफिकल्ट, किसने बोला था? तो इसका आंसर हो जाएगा, सतीसवा का आंसर हो जाएगा बी, आइवर जेनिंग्स ने बोला था।
एक जेपीवी कमेटी आई थी, क्वेश्चन नंबर 28 में देखो जेपीवी कमेटी आई थी, जब इंडिया इंडिपेंडेंस हुआ था तो स्टेट को रीऑर्गेनाइजेशन, रीऑर्गेनाइज करने के लिए कि लैंग्वेज पर होना चाहिए कि नहीं। तो जेपीवी कमेटी इसको ऑलरेडी हम पढ़ा चुके हैं, तो आप देख चुके हैं, चैनल पर देख सकते हैं। जेपीवी में कौन कौन था? तो जे से हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू, वी से होगा वल्लभ भाई पटेल, पी से हो जाएगा पट्टाभि सीतारमैया। तो देखो ये जे, वी और पी, ये नाम याद रखना। तो इसमें कौन से नहीं है? तो पनिकर साहब नहीं है, तो डी हो जाएगा answer. Which of the following is not related to Panchayati Raj system? आपको पता होना चाहिए कि निम्नलिखित में से सारे जो है ना पंचायती राज से रिलेटेड है, तो इसका आंसर हो जाएगा ई। आज क्वेश्चन नंबर 30, which of the new section, यहाँ पर सेक्शन नहीं होना चाहिए, वहां पर पार्ट्स होना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ बोल रहा है कि सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल जो संवैधानिक संशोधन हुआ था तिहत्तरवा, उसमें कौन से पार्ट पंचायती राज में ऐड किया गया था, ठीक है। तो हो जाएगा पार्ट 9। कौन से आर्टिकल इसमें अनुच्छेद किया गया था? तो 43 से ओ, ठीक है ना, ये आर्टिकल को ऐड किया गया था। क्वेश्चन नंबर 31 देखो, how many types of urban local bodies are there in India. अब ये पंचायती राज के साथ साथ म्यूनिसिपैलिटी जैसे का नाम सुने होगा तो किसमें आता है? अर्बन लोकल बॉडीज में। तो कितने हैं? तो याद रखिएगा वो 8 है, ठीक है। नाम सुनना है तो सुन लीजिए। पहला हो गया आपका म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, सेकेंड हो गया म्युनिसिपैलिटी, थर्ड हो गया नोटिफाइड एरिया कमेटी, फोर्थ हो गया टाउन एरिया कमेटी, फिफ्थ हो गया कंटेनमेंट बोर्ड, सिक्स्थ हो गया स्पेशल पर्पस एजेंसी, सातवां हो गया टाउनशिप एंड आठवां हो गया पोर्ट ट्रस्ट। टोटल कितने हैं? 8 है। अब बहुत ही आसान क्वेश्चन है, फादर ऑफ क्वेश्चन नंबर 32, who is known as the father of Indian local government. Father Indian local government जो है पंचायती राज जनरली जिसको बोला जाता है, who is known as the father, ठीक है ना। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ये आपको गलत नहीं होना चाहिए। इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड रिपन साहब ने, ठीक है ना। इनको बोला जाता है इंडियन फादर ऑफ, या इनको बोला जाता है Magna Carta for the self government, मतलब बहुत ही अच्छा स्टेप लिया था पावर को डिसेंट्रलाइज नीचे की तरफ पहुंचाने के लिए। नेक्स्ट है सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किससे रिलेटेड है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही। सातवां संवैधानिक संशोधन किससे रिलेटेड है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा तैंतीसवां का ए, रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट। ये कब पास किया गया था ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो 1955 में किया गया था, ठीक है। इसके बाद इस, इस संविधान, इस संवैधानिक अमेंडमेंट को इंप्लीमेंट करने के लिए एक हम एक्ट पास किए जिसको बोलते हैं स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट, वो भी कब पास किए? 1955 में पास किए, जिसके तहत फर्स्ट टाइम 14 राज्य और 6 यूनियन टेरिटरीज का गठन किया गया।
The highest fact store in Indian constitution from, देखो अब जो भी कॉन्स्टिट्यूशन आपको देख रहा होगा ना, हमारा जो संविधान है वो इतना बड़ा लेंदी है, तो सबसे ज्यादा उसमें जो फैक्ट्स ये सब जो डाला गया है ना उसके अंदर, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से डाला गया है, ठीक है। तो टू थर्ड मतलब मान के चलो कि two third of the Indian constitution is derived from Indian government of India act 1935। Which schedule has been added in Indian constitution to provide, provide constitutional amendment to the land laws, ठीक है ना। लैंड लॉज को कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन किससे, जुडिशियरी से, मतलब जुडिशियल रिव्यू के अंदर नहीं आएगा। कौन से एक्ट पास किया गया, कौन से, कौन से शेड्यूल को ऐड किया गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही आसान है, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा आंसर, <clears throat> इसका हो जाएगा नाइन्थ, नाइन्थ शेड्यूल, ठीक है। Question number 36, how many articles, how many times 368 articles has been amended so far. आपको पता होगा कि तीन सौ अड़सठ आर्टिकल किसके लिए जाना जाता है, संविधान को संशोधन करने के लिए। तो अभी तक इसमें कितने बार, अ, अमेंडमेंट हुआ है, कितने बार इसको चेंज किया गया है, तो ध्यान रखिएगा इसको हम कितने बार किए हैं। छत्तीसवां का आंसर हो जाएगा थ्राइस, तीन बार ही किए हैं। सबसे पहले कब किए थे, 1955 में, सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। नेक्स्ट कब किए थे, 1971 में, ट्वेंटी फोर्थ चौबीसवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के समय। थर्ड कब किए थे, थर्ड किए थे 1976 में, ठीक है ना, ट्वेंटी सेकेंड बयालीसवां, ट्वेंटी सेकेंड बयालीसवां बोल रहा हूँ, <clears throat> हाँ, फोर्टी सेकेंड बोल रहा हूँ, ठीक है ना। इसमें किया गया था तीन, ये दोनों कौन किया था, इंदिरा गांधी ने किया था, हमेशा ध्यान रखिएगा थ्राइस। अब आ जाओ सैंतीसवां, under which article of the constitution is appointed linguistic minority minority commissioner. Linguistic minority commissioner कौन से आर्टिकल के थ्रू किया जाता है, जो लैंग्वेज को प्रोटेक्ट करने के लिए जो माइनॉरिटीज के है, तो 350 बी, बहुत ही आसान है। How many language have classical language status, अभी इंडिया में कितने हैं, तो 6 हैं, ऑप्शन हो जाएगा इसका छी सी। कौन कौन है, तो तमिल है, तेलुगु है, संस्कृत है, कन्नड़ा है, मलयालम है, और लास्ट क्या है, उड़िया है। उड़िया कब ऐड किया गया, 2014 में ऐड किया गया। तो टोटल कितना है, 6। बैकवर्ड कमीशन, इसको बहुत ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी जो backward commission, backward class commission जो है वो अपॉइंट होता है under the provision of which article, कौन से अनुच्छेद, अनुच्छेद के थ्रू बोला जाता है कि बैकवर्ड कमीशन होना चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, दो सौ चाल, सॉरी बी तीन सौ चालीस, ठीक है।
अब आपको पता होगा कि ये क्वेश्चन का क्यों इंपॉर्टेंट है। तो एक 102 संवैधानिक संशोधन हुआ था, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ था, ये याद रखिएगा। कौन सा संवैधानिक संशोधन? 102 हुआ। इसमें क्या किया गया, इनको संवैधानिक पद दे दिया गया, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया। किसको? National commission of backward classes को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया। और इसी एक्ट के थ्रू, इसी अमेंडमेंट के थ्रू दो नए आर्टिकल ऐड किए गए, 338 बी, ये ध्यान रखिएगा, और 342 ए, ठीक है। 338 बी क्या बोलता है? 338 बी बोलता है कि जो N national commission for backward classes NCBC के पास अथॉरिटी है कि कोई भी कंप्लेन और वेलफेयर मेजर्स को वो देख सके, ठीक है। 342 ए क्यों बोल, ए क्या बोलता है? ए प्रेसिडेंट को एम्पावर करता है, ठीक है, क्यों? कि वो किसी भी स्टेट और यूटी में अगर उसको लगता है कोई सोशली एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस है तो उसको इसमें डाल सके, ओबीसी में डाल सके, ठीक है। हाँ, where did the development of fundamental rights first take place? तो इसमें सब अमेरिका मार के आए होंगे, ठीक है ना, लेकिन अमेरिका गलत है, इसका हो जाएगा ब्रिटेन। सबसे पहले फंडामेंटल राइट्स विकास कहाँ किया था? तो वो ब्रिटेन में किया था, ठीक है ना, ब्रिटेन में किया था। कब? तो बारहवां से पंद्रहवां एडी में, बहुत पहले किया था। नेक्स्ट है कि मौलिक अधिकार को वायलेशन के लिए किसको हैंग कर दिया गया, किसको फांसी की सजा सुनाई गई, ठीक है। तो 41 का हो जाएगा लुइस सोलह, लुइस सिक्सटीन को। आपको पता होगा कि फ्रेंच जो है एक कहाँ के थे, फ्रेंच के किंग थे, फ्रांस के किंग थे, और वहाँ के बंदे लोग जो है वो मौलिक अधिकार को लेके काफी कॉन्शियस रहते हैं, इनको हैंग कर दिया गया 1789 में, ठीक है। अब नेक्स्ट है कि advisory committee on fundamental rights and minorities, कौन इसका चेयरमैन कौन है? Who is the chairman of the advisory committee on fundamental rights and minority affairs? तो इसका हो जाएगा, बहुत ही आसान है ये, आप लक्ष्मीकांत खोलोगे ना तो उसमें आपको मिल जाएगा। इसका है सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसमें से कौन सा गलत है? इमरजेंसी के समय में आर्टिकल 20 और 21 नहीं सस्पेंड होता है, ये सही है, गलत नहीं है। Native fundamental rights play the role of restriction on the power of negative fundamental rights, ये भी सही है। Amendment of the fundamental right can only be done through article 368, ये भी सही है। The case related to the principle of cover is a, ये भी सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा 43 का ई, 43 का आंसर हो जाएगा ई। नेक्स्ट देखो 50, नहीं क्वेश्चन नंबर 44, the principle of separability and principle of waiver is related to which article? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आर्टिकल हो जाएगा 13, ठीक है ना। तो चौदहवा, चौवालीसवां का आंसर क्या हो जाएगा? आर्टिकल 13, ठीक है। तो नेक्स्ट देखो अब नेक्स्ट देखो, the state shall not enact any law, any law which snatches और dismisses the fundamental rights of by part 3। मतलब स्टेट कुछ ऐसा लॉ नहीं बना सकता है जो फंडामेंटल राइट्स को हमसे छीन ले, जो हमारे पार्ट 3 में दिया गया है। तो कौन से आर्टिकल के थ्रू ये बोला गया था? आर्टिकल 13 का क्लॉज 2 में ये लिखा गया है, ठीक है। When was the audit department established in India? देखो कैग का जो डिपार्टमेंट है, कैग वाला जो है ना बहुत पहले ही हो गया था, 1900 से पहले ही हो गया था, लेकिन ऑडिट डिपार्टमेंट पूछ रहा है तो इसका हो जाएगा 1905 में हुआ था, ठीक है ना। निम्नलिखित में से कौन से कैग के वर्क नहीं है? निम्नलिखित में से कैग के वर्क नहीं है, तो इसमें से ई हो जाएगा, सारे कैग के वर्क है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, which of the following is true? National development council को कब बनाया गया? तो नेशनल ये गलत है, ये उन्नीस सौ बावन में बनाया गया, ठीक है। बोल रहा है कि एनडीसी जो है तीन, तीन बार साल में बैठती है, ये भी गलत है, 2 साल बैठती है, ठीक है। Finance commission constitution constitute every 5 years, finance commission हर 5 साल पर बैठता है, बनता है, तो सही है, ये बहुत ये स्टेटमेंट सही है। अभी एक नया फाइनेंस कमीशन बना है, बना है जिनका नाम बताइए किसके लीडरशिप में बना है। Punchhi commission recommended the status of, नहीं नहीं, एनडीसी को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देने के लिए पुंछी कमीशन रिकमेंड नहीं किया था, ठीक है ना। वो कौन रिकमेंड किया था, क्या था? तो उस कमीशन का नाम है the national commission, the national commission. तो इसका ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 19 देखो, sorry 49, the national scheduled tribes commission has how many member apart from a chairman and deputy chairman. तो देखिएगा कि इसमें ऑप्शन हो जाएगा ई, इसमें से कोई सारे गलत है। इसके 5 मेंबर होते हैं, 5 में से एक चेयरमैन हो जाएगा, एक डिप्टी चेयरमैन हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन बोल, बोल रहा है कि ये दोनों को छोड़ के और कितने मेंबर होते हैं, तो ये दोनों को छोड़ के और 3 मेंबर होंगे, ठीक है। तो ये गलत हो जाएगा, इसमें से कोई ऑप्शन नहीं है क्योंकि इसमें थ्री ऑप्शन, थ्री कोई भी ऑप्शन में नहीं है। Who present the report to the National Finance Commission on the table to the Parliament. देखो अब नेशनल फाइनेंस कमीशन जब रिपोर्ट देती है तो किसको सौंपेगी? प्रेसिडेंट को सौंपेगी, राष्ट्रपति को। और राष्ट्रपति क्या करेगा? पार्लियामेंट में डालेगा। तो क्वेश्चन यही पूछ रहा है कि जो रिपोर्ट को पार्लियामेंट में कौन देता है, तो हो जाएगा प्रेसिडेंट, ठीक है। तो आई होप ये क्लियर हो गया होगा। आपको जितने भी नंबर आए होंगे वो क्या किए कीजिए कि टेलीग्राम पर एक पोलिंग होगा अभी, वहां पर जाके आप वहां पर वोट करके बताइए कि आपको कितने नंबर आए हैं और अपने परफॉर्मेंस को चेक कीजिए। इस चैनल को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।